बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिकर करियर इंस्टिटूट के साथ शिकर करियर इंस्टिटूट पूर्वी भारत में एक मात्र कोचिंग संस्थान जो एक्स्क्लूजिबली है मेडिकल एंट्रिंस एक्जाम के लिए नवशकार बहुत-बहुत स्वागत है आपका भारत लाइब में है बहुत जरूरी है जी है बिल्कुल बहुत जरूरी है इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि आप और सरकार के बीच में जो कुछ भी हो रहा है वो जानना जरूरी है इसलिए नियम कानून काइदे जो बन रहे ह उस पर बहुत ज़रूरी है तभी जाकरके नियम कानून कायदे आपके हित में बनेंगे और आप उसका लाब भी उठा पाएंगे अब ये चर्चाएं बिल्कुल आम हो गई है जैसे भारत लाइब ने शुरू किया कि बहुत ज़रूरी है ये बहुत एक ब्यापक पैमाने पर पूरे देश भर में शुरू हो चुकी है बहस का सिलसिला जहाँ विपक्ष में सुरू हो चुका है वहीं सरकारे भी अब बहस के मूड में आ गई हैं और जिसका कारण आपको पता चला होगा कि 42-43 दिनों के बाद बिहार सरकार के निंद खुली है और वो बहस करने के तयार हो गई है आपको पता ही होगा कि आज सर्व कि नीतियों का हम पूरी तरह से इसमें चीरफार करते हैं और आपके सामने आपके हिसाब से आपके मसलब से उन चीजों को देखने का प्रयास करते हैं आपके विचार लेते हैं और सत्ता की बातों को हम कहने के लिए पूरा ये एपिसोड लेकर के आते हैं एक तरफ जहां आपको जनकारी मिल ही गई होगी कि बिहार से बाहर फसे प्रवाशी मजदूरों के लिए समिकों के लिए सरकार कितनी ततपर है एक एक लोगों को लाने की बात अब सुरू हो गई है जहां यह कहा जा रहा था कि जो कुछ दिन पहले गए हैं सिर्फ उन्हें लाया जाएगा ल हरतलाइव लगतार चीजों को आपके सामने रखता आ रहा है इसके साथ ही सरकार की नीतियों को भी रखता आ रहा है अब एक नई बात सामने आई है आज जो कुछ भी इस्तरबदलिय बैठक में होगा वो तो आपके सामने आएगा ही लेकिन उससे पहले एक ख़बर बहुत के साथ साथ अब वी देशों से लाने वाले लोगों को भी वापसी की आस जग गई है सरकार ने उसके लिए निति और नियम बना दिये हैं आपको बता दें कि जो हमारे तक सूचनाय आई है उसमें लगभग 14,000 लोगों ने राइस्टेशन कराया है अलग-अलग देश से व वापसी भारत करने के लिए और सरकार के पास इसकी सुचनाय आ गई है और सरकार ने इस पर अपने नितिकत फैसले भी ले लिये हैं बताया ही जा रहा है कि 64 फ्लाइटों की विवस्ता की जाएगी और इसकी सुरुआत करके 79 दिनों में लोगों को भारत वापस लाया जाग में अमेरिका बिटेन से जो लोग लाय जाएंगे उनके सुरुआत साथ मई से इस योजना को क्रियानित करने की बात सामने आ रही है प्रतम चरण साथ मई से ले करके और अगले आधेस तक चलेगा जब तक कि लोगों को पूरी तरह से इन दोनों देशों से लाया नहीं जा करा चुके है करोणा महारी करोना संकट के पूरे दुनिया ने जिस तरह से जहेला है उसमें अब लोगों को अपने घर की चिन्ताय सताने लगी है अपने वतन वापसी की बहुत ज्यादा लोग चिंता कर रहे है और इसी का करण है कि सरकार ने उनके आने के लिए विचार कि लाने का विचार किया है और लोग अब आ सकते हैं आपको बता दें कि इस पूरी प्रक्रिया में जो भी कुछ हो रहा है उस उसने याद दिला दिया है कि किस तरह से गल्फवार के समय में यह सारी प्रक्रिया हुई थी आपको याद होगा या अपने इतिहासों में पढ़ा हो कि 1990 के दसक में जब गल्फवार छिड़ा था तो ऐसी ही स्थिति आई थी और लगभब एक लाख सतर हयाग लोगों को कई दिनों के प्रयास के बाद वाफसी कराया गया था और इसमें काफी समय लगा था आपको बता दें कि पूरी प्रक्रिया का मास्टर प्लान बना लिया गया है जहां एक तरफ बिहार अब पूरी तरह से अपने लोगों को लाने के लिए तैयारी कर चुका है केंदर सरकार और विपक्ष ने भी मांग किया है ऐसी बाते सामने आई हैं लगतार डिमांड ये किय जा रहा है केंदर सरकार को कहा जा रहा है आग्रह किया जा रहा है कि राज सरकारों को अपने अपने अनुशार अपने लोगों की वापसी के लिए स्वतनत्र छोड़ दिया जाए ऐसे ही अब केंदर सरकार जो है बिदेश से लोगों को वापस लाने के लिए अपनी नीतिय जो की पूरी तरह से लग चुके हैं सब्गलिय बैठक के बाद कुछ और बाते निकल करके आएंगी इस बीच में कहीं न कहीं, जिस तरह से निटीज कुमार ने चुपपी方 के की लिए कि निटी को लाइय लोगों को लाने के लिए किस तरह से योजनाएं बना रहे हैं इन योजनाओं पर कई बार प्रसंचीन भी खड़े हुए लेकिन इन सब के बाद अब अंत भला तो सब भला मान करके ही इसको अगर सोचा जाए तो आप इस बात को कह सकते हैं कि नितिश कुमार ने अंतिम अस्त चोड़ा है और आज वो विपक्ष के साथ बातचित करेंगे सर्वदलिय बैठक करेंगे और इसके बाद केंद सकार मदद करे या ना करें कितना मदद केंद सकार ने किया है यह सब पब्लिक डोमेन हैं आपने देखा भी होगा और इस करोना महामारी के बीच में जिस तरह क खास करके उन संस्थाओं के द्वारा उन लोगों के द्वारा उन दलों के द्वारा जो उनके साथ लगतार सत्ता में जमे हुए हैं इस सब के बावजूद अब नितीज कुमार पर पूरा दारोमदार है कि कैसे बीहारियों को लाते हैं क्योंकि अब केमर सरकार यानि कि पुंदारोमदार अबदीज कुमार के पास है। और निदीज कुमार कैसे लाते हैं, कैसे सुरक्षित रखते रहें। हमारी नजर पूरी बनी हुई है, इस पूरे प्रक्रिया पर हर खबद जो आप से सरोकार रखते हैं, हम आप तक पहुँचाते रहेंगे। आप जहां भी हैं सुरक्षित रहें हिमत बना करके रखें क्योंकि अब घर वापसी का रास्ता धीरे धीरे आपके लिए सुगम होता जा रहा है और आज जब सरदलियत बैठक हो जाएगी तो कोई भी ऐसा रास्ता नहीं बढ़ जाएगा जैसा कि हम उमीद करते हैं कि बहुत काम से इतर जा रही है आज निश्यत रुप से सरदलियत बैठक में ये बातें नुतिज कुमार और सरकार को बता देगी कि कैसे बिहार के लोगों को वापस बुलाया जाए और अब जो बिहार के लोग बाहर नहीं जाना चाहते हैं उनके लिए कैसे रोजगार का सीजन करें इस पर भी निश्यत रुप से एक पुकता इंतजाम और वेवस्ता सरकार को करना चाहिए खबरों का सिलसिला भारत लाइप पर जारी है जुड़े नहीं और यदि आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लिजेगा साथ मजे साम में हम फि भी स्वरोकार है कुछ कहना चाहते हैं तो हमारे साथ जूड़ सकते हैं बहुत-बहुत स्वागत करेंगा हम नमस्कार